हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूँ आपका हमारी एक और नई वीडियो में। प्रेगनेंसी कंसीव करते ही आपको कुछ खास बातों का ख्याल रखना होता है ताकि आपकी प्रेगनेंसी में कोई भी दिक्कत ना आए, क्योंकि वैसे ही प्रेगनेंसी में बहुत सारी समस्याओं का सामना एक महिला को करना पड़ता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान क्या नहीं खाना चाहिए और आपको घर के कौन-कौन से काम नहीं करने चाहिए ताकि आपको प्रेगनेंसी के दौरान कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आपकी जो प्रेगनेंसी की जर्नी है वो सुखद बनी रहे। तो आप हमारे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का लिंक नीचे स्क्रीन पर दिख रहा होगा। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सभी सवालों के जवाब दे सकूं। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। तो इसमें सबसे पहली चीज़ है एलोवेरा जूस। वैसे तो एलोवेरा सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है, ये आपके बाल और स्किन दोनों के लिए अच्छा माना जाता है। साथ ही साथ आपको बहुत सारी बीमारियों से भी बचाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी के दौरान एलोवेरा जूस आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है, क्योंकि प्रेगनेंसी में एलोवेरा जूस लेने से आपके पेल्विक हिस्से में ब्लीडिंग हो सकती है, जिसकी वजह से आपका मिसकैरेज भी हो सकता है। दूसरी चीज़ जो है जो आपको अवॉइड करनी है वो है पपीता। पपीता को गर्भपात का सबसे बड़ा कारण माना जाता है। अगर आप प्रेगनेंसी में हरा और अधपका पपीता खाती हैं तो इससे पपीते में मौजूद एंजाइम आपके गर्भाशय में कॉन्ट्रैक्शन शुरू कर देते हैं और उसकी वजह से आपका गर्भपात हो जाता है। इसलिए प्रेगनेंसी कंसीव करने के बाद आपको शुरुआती महीने में हरा पपीता तो बिल्कुल ही नहीं खाना चाहिए। तीसरी चीज़ जो है जो आपको अवॉइड करनी है वो है अनानास। वैसे तो अनानास बहुत टेस्टी होता है और उसके अंदर बहुत सारे पोषक तत्व भी होते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीनों में ये आपके लिए फ़ायदे की जगह नुकसान करता है। ऐसे में यदि कोई महिला प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीनों में अनानास खाती है या फिर इसका जूस पीती है तो उसका बच्चा पेट में भी मर सकता है, क्योंकि अनानास में ग्राम अली नाम का एक केमिकल होता है जिससे पेट में संकुचन पैदा हो जाता है और आपका मिसकैरेज हो जाता है। चौथी चीज़ जो है जो आपको अवॉइड करनी है वो है तिल के बीज। प्रेगनेंसी के शुरुआती तीन महीने बहुत नाजुक होते हैं और अगर ये ठीक से निकल जाएं तो आपके मिसकैरेज होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। ऐसे में गर्भवती महिला को पूरे नौ महीने तक तिल के बीज नहीं खाने चाहिए, क्योंकि इसे शहद में मिलाकर खाने से मिसकैरेज होने का खतरा बढ़ जाता है। वैसे अगर आप चाहें तो प्रेगनेंसी की तीसरी तिमाही में यानी कि आठवें महीने के बाद और नौवें महीने की शुरुआत में आप तिल के बीज खाना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी में भी ये आपकी हेल्प करते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी के शुरुआती समय में इनका सेवन आपके लिए हानिकारक होता है, तो आप अपने आहार में तिल के बीजों को किसी भी हालत में शामिल ना करें।
तो ये तो मैंने आपको ये बताया कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको क्या नहीं खाना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि आपको प्रेगनेंसी के दौरान क्या नहीं करना चाहिए। तो आप घर के वो काम जिनसे आपके पेट पर दबाव नहीं पड़ता है या आपको थकावट फील नहीं होती है, वो काम आप आसानी से कर सकते हैं, जैसे कि सब्जियां काटना, बर्तन धोना। लेकिन आपको इस बात का ध्यान देना है कि आप 15 से 20 मिनट से ज़्यादा देर तक ना खड़ी रहें। लेकिन कुछ ऐसे भी काम हैं जो बिल्कुल आपको अवॉइड कर देने चाहिए, जैसे कि भारी सामान उठाना। भारी सामान उठाने से आपकी बैक में पेन हो सकता है, ऐसे में ये आपके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। तो प्रेगनेंसी के दौरान भारी वजन को ना उठाएं। इसके अलावा आपको किसी भी तरीके के केमिकल से दूर रहना चाहिए। अगर आपके घर में कोई साफ़ सफाई हो रही हो तो उसमें या तो ऑर्गेनिक चीज़ों का इस्तेमाल करें या फिर आप इन्हें ना करें, पर किसी भी हालत में केमिकल वाले पदार्थों का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि इसकी वजह से आपके शरीर के अंदर केमिकल जा सकता है जो कि आपके बच्चे के लिए ठीक नहीं होगा। ऐसे में अगर आपको कभी केमिकल वाली चीज़ों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है तो हाथों में ग्लव्स और मुंह पर मास्क लगाकर ही इसका इस्तेमाल करें, ताकि ये केमिकल आपकी बॉडी में ना जा पाए। इसके अलावा प्रेगनेंसी के दौरान सीढ़ियाँ चढ़ने के लिए भी मना किया जाता है। सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने से गिरने का खतरा बना रहता है और अगर आप प्रेगनेंसी में गिर जाते हैं तो इससे आपको और आपके होने वाले बच्चे दोनों को ही परेशानियां हो सकती हैं। साथ ही साथ आपको बार-बार झुकने को भी अवॉइड करना होगा। ऐसे में अगर आपको झाड़ू लगाने का काम दिया जा रहा है या फिर आपको कूड़ा साफ करना पड़ रहा है या फिर कपड़े धोने पड़ रहे हैं तो ऐसी चीज़ों को आपको बिल्कुल नहीं करना है और इन्हें पूरी तरीके से अवॉइड करना है। इसके अलावा कोई भी काम करते वक्त एक बात का खास ख्याल रखना है कि आप बहुत लंबे समय तक ना खड़े रहें। लंबे समय तक खड़े रहने से आपके पैरों में सूजन आ सकती है, जो कि आपकी प्रेगनेंसी की जर्नी को मुश्किल बना सकती है। उम्मीद है अब आपको समझ में आ गया होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान आपको क्या नहीं खाना है, क्या नहीं करना है। अब अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी मिलती रहे। अगर आपके पास कोई भी सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें या फिर इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपके सभी सवालों के जवाब दूं। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।